नमस्कार आप बिहार इन्सोर्ट्स देख रहे हैं मैं हूँ प्रम्मीर सिंग आश्यतोष साही हत्याकान में बिहार पुलिस को बड़ी सफलता मिली है मुख आरोपी मंटू सर्मा को बिहार पुलिस ने गिरफतार कर लिया है मंटू सर्मा के साथ साथ गोविन को भी पुलिस ने उठाया है तामिल नाडू के रामे सुरम से गिरफतारी की गई है और उसे अब बिहार लाया जा रहा है बिहार की डीजिपी आरेस भटी भी मुझपर पूर पहुंचे हुए हैं तो देखिए तामिल नाडू से स्टीम की टीम ने इन दोनों कुख्यात अपरादियों को एक साथ गिरफतार किया है मंटू सर्मा जो है इसके उपर 15 से अधीक मामले दर्ज है और ये आस्तोस साही जो की मुझपरपूर के बड़े जमीन कारोबारी थे उनकी हत्याकांड मा पराड चल रहा था जिसे बिहार पुलीस कई दिनों से खोज रही थी और आप देखिए तामिलाडू से इनहें गिरफतार किया गया है मंटू सर्मा और गोविन गोविन जो मंटू सर्मा का का सूटर है कहा जा रहा था कि गोविंद नहीं इस हत्याकांड को अंजाम दिया था और मंटु सर्मा की सारे परास्टो साही की हत्या की गए थी जिसको लेकर अब देखिए बिहार पुलुस ने प्रेस रिलीज भी जारी किया है और बताया गया है कि आज बिहार स्टीएप की व अपसा थाना कर रहने वाला है गोविंद कुमार सर्मा जो की मुझवापूर के मनियारी थाना कर रहने वाला है तामिलाडू राज के रामिसुरम से छापे मारी कर गिरिफतार किया गया है और इसके साथ ही यह भी बताया गया है कि अन अभ्यूक्तियों की गिरिफतारी और ब्राम्त की हितों और निराजियों में भी स्टीएप की टीम के दोवारा छावेमारी की जा रही है। बिहार पुलिस पर जो लगतार सवाल उठ रहे थे कि आसुतु साही हत्याकांड में बिहार पुलिस आखिर क्यों मंटु सर्मा को गिरिफतार नहीं कर पा रही है तो बिहार पुलिस के तरफ से अब जवाब दे दिया गया है मंटु सर्मा और गुमिंद दोनों को उठा लिया और अरेजभट्टी कि जो पुलिस है तामिलनाडू के रामेशुरम से जाकर गृफतार करकर ला रही है और इसे मुझरफापूर लाया जाएगा और कूट में पेश किया जाएगा और फिर पूलिस दोनों को रिमान पर लेखी रिमान पर लेने के बाद इन दोनों से पूश् पर इसकी हत्या की तो कई सवाल हैं और सारे सवालों का जवाब जो है मंटु सर्मा दे सकता है तो बिहार पुलिस जो है मंटु सर्मा से पूछताच करें कि और देखिए आरेस भटी भी जो है थोड़ी देर करन दर मुझावरपूर पहुचने वाले हैं वहाँ पर प्रिस के और बताएंगी कि कैसे आंखर मंटु सर्मा को बिहार पुलिस ने खिरिफ्टर किया कैसे सर्गों कर deployed कि बिदियो फेश्व को Pen